Hello friends, welcome to our YouTube channel TAIYARI EXAM KI। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 11th Biology से अध्याय 9 है यहाँ पे jaiv anu, तो इसमें हम लोग संपूर्ण पाठ का हल देखने वाले हैं NCERT book से। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे वीडियोज़ के अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं हम यहाँ पे आ चुके हैं, अध्याय 9 है jaiv anu अभ्यास प्रश्न हम लोग देखने वाले हैं। तो फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न संख्या 1 है, बृहत अणु क्या है, उदाहरण दीजिए। तो उत्तर हो जाएगा, जो अम्ल अविलेय अंश में पाए जाते हैं उन्हें बृहत अणु या बृहत jaiv Anu कहते हैं। उदाहरण के फलस्वरूप न्यूक्लिक अम्ल। ठीक है। प्रश्न संख्या 2 है, ग्लाइकोसिडिक पेप्टाइड तथा फास्फोडाइएस्टर बंधों का वर्णन कीजिए। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ग्लाइकोसाइडिक बंध बहुलकी बहुलकीकरण में मोनोसैकेराइड अणु एक दूसरे के पीछे जिस सहसंयोजी बंध द्वारा जुड़ते हैं उसे ग्लाइकोसाइडिक बंध कहते हैं। इस बंध में एक मोनोसैकेराइड अणु का अल्डिहाइड या कीटोन समूह दूसरे अणु के एक अल्कोहलीय अर्थात हाइड्रोक्सिल समूह माइनस ओ एच से जुड़ता है, जिसमें कि जल एच टू ओ का एक अणु पृथक हो जाता है। आगे की बात करें पेप्टाइड बंध की, तो पेप्टाइड बॉन्ड जिस बंध द्वारा अमीनो अम्लों के अणु एक दूसरे से आगे पीछे जुड़ते हैं उसे पेप्टाइड या एमाइड बंध कहते हैं। यह बंध सहसंयोजी होता है और एक अमीनो अम्ल के कार्बोक्सिलिक कार्बोक्सिलिक समूह की अगले अमीनो अम्ल के अमीनो समूह अमीनो समूह से अभिक्रिया के फलस्वरूप बनता है। ठीक है, इसमें जल का एक अणु हट जाता है। फास्फोडाइस्टर बंध फास्फोडाइस्टर बॉन्ड न्यूक्लिक अम्ल के न्यूक्लियोटाइड्स फास्फोडाइएस्टर बंधों यानी कि बंधों द्वारा एक दूसरे से संयोजित होकर पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला बनाते हैं। फास्फोडाइएस्टर बंध समीपवर्ती दो न्यूक्लियोटाइड्स के फॉस्फेट अणुओं के मध्य बनता है। डीएनए की दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं के नाइट्रोजन क्षारक हाइड्रोजन बंधों द्वारा जुड़े होते हैं। ठीक है, प्रश्न संख्या तीन है यहाँ पे, प्रोटीन की तृतीयक संरचना से क्या तात्पर्य है? और ये भी बहुत महत्वपूर्ण है एग्जाम के दृष्टिकोण से। तो प्रोटीन की तृतीयक संरचना के अंतर्गत प्रोटीन की एक लंबी कड़ी अपने ऊपर ही ऊन के एक खोखले गोले के समान मुड़ी हुई होती है। यह संरचना प्रोटीन के त्रिआयामी रूप को प्रदर्शित करती है। ठीक है, अब आइए हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या चार की ओर। दस ऐसे रुचिकर सूक्ष्म जैव अणुओं का पता लगाइए जो कम अणुभार वाले होते हैं व इनकी संरचना बनाइए। ऐसे उद्योगों का पता लगाइए जो इन यौगिकों का निर्माण विलगन द्वारा करते हैं। इनको खरीदने वाले कौन हैं, मालूम कीजिए। तो उत्तर हो जाएगा सूक्ष्म jaiv Anu. जीवधारियों में पाए जाने वाले सभी कार्बनिक यौगिकों को jaiv Anu कहते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट है यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट्स जैसे ग्लूकोज, फ्रक्टोज, फ्रक्टोज, राइबोस, शर्करा, माल्टोस आदि। और यहाँ पे ये छूट गया डीऑक्सीराइबोज यानी कि शर्करा, माल्टोस आदि। ठीक है, अब आइए हम लोग सेकेंड की ओर चलते हैं। वसा व तेल, फैट एंड ऑयल्स, पामिटिक अम्ल, ग्लिसरॉल, ट्राइग्लिसराइड, फास्फोलिपिड्स, कोलेस्ट्रॉल आदि, कोलेस्ट्रॉल आदि। ठीक है, थर्ड है अमीनो अम्ल यानी कि amino acids, glycine, alanine, serine आदि। फोर है नाइट्रोजन क्षारक, ठीक है, यानी कि हो जाएगा adenine, guanine, thymine, uracil, cytosine आदि। ठीक है, तो इसका संरचना आप लोग इस तरह से बना सकते हैं, देख लीजिए। ठीक है, आपके NCERT book में भी है, आप लोग देख के वहाँ से भी बना सकते हैं या फिर यहाँ से भी बना सकते हैं। ये ग्लूकोज का सूत्र है C six H twelve O six, ठीक है, और ये राइबोज का सूत्र है C five H ten O five, ठीक है, और शर्करा कार्बोहाइड्रेट्स है ये दोनों। ठीक है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ग्लाइसिन है, एलेनिन है, सीरीन है, आप लोग इसे बना लीजिएगा, आपके NCERT book में भी है, वहाँ से भी आप लोग देख के बना सकते हैं। और ये हो जाएगा कोलेस्ट्रॉल, वसा व तेल, लिपिड्स। और आगे देख लीजिए एडेनिन है, प्यूरिन है और ये है एडोसिन। आप लोग बना सकते हैं वीडियो को रोक के। ठीक है, NCERT book से भी देख के आप लोग बना लीजिएगा। चित्र देखिए, यहाँ पे नामकरण भी कर दीजिएगा। जीव ऊतकों में पाए जाने वाले कम अणु यहाँ पे कम अनुभार के कार्बनिक यौगिकों की संरचना, ये आप लोग लिख दीजिएगा। और यहाँ पे आगे भी था क्वेश्चन, तो शर्करा उद्योग, तेल एवं घी उद्योग, औषधि उद्योग आदि इनका निर्माण करते हैं। मनुष्य इनका उपयोग अपनी शारीरिक आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु करता है। ठीक है, प्रश्न संख्या पाँच है यहाँ पे। तो यह भी हम लोग देख लेते हैं, प्रोटीन में प्राथमिक संरचना होती है। यदि आपको जानने हेतु ऐसी विधि दी गई है जिसमें प्रोटीन के दोनों किनारों पर अमीनो अम्ल है, तो क्या आप इस सूचना को आगे यहाँ पे देख लेते हैं, प्रोटीन की शुद्धता अथवा समांगता से जोड़ सकते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा प्रोटीन्स की पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं लंबी व रेखाकार होती है। प्रोटीन कुंडलन एवं वलन द्वारा विभिन्न प्रकार की आकृति धारण करती है। आगे है यहाँ पे इन्हें प्रोटीन्स के प्राकृत संरूपण कहते हैं। प्रोटीन के प्राकृत संरूपण चार स्तर के होते हैं, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक एवं चतुष्क स्तर। पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला में पेप्टाइड बंधों द्वारा जुड़े एमिनो के अनुक्रम प्रोटीन की संरचना का प्राथमिक स्तर प्रदर्शित करते हैं। प्रोटीन में एमिनो अम्लों का अनुक्रम इसके जैविक प्रकार्य का निर्धारण करता है। ठीक है, पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला के एक सिरे पर प्रथम एमिनो अम्ल का खुला एमिनो समूह तथा दूसरे सिरे पर अंतिम एमिनो अम्ल का खुला कार्बोक्सिल समूह, ठीक है, होता है। अतः इन सिरों को क्रमशः एन छोर तथा सी छोर कहते हैं। इससे प्रोटीन की शुद्धता या समांगता प्रदर्शित होती है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये एन है और ये सी है। आप लोग पिक्चर बना लीजिएगा, N C E R T book में भी है, आप लोग N C E R T book से भी बना सकते हैं। यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेकर भी आप लोग बना लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चित्र आप लोग का नाम लिख दीजिएगा। कल्पित प्रोटीन के अंश की प्राथमिक संरचना एन व सी प्रोटीन के दो सिरों को प्रकट करता है। एकल अक्षरीय कूट तथा अमीनो अम्लों का तीन अक्षरीय संक्षेपण दिखाया है। ठीक है, अब आइए हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या छः की ओर। चिकित्सार्थ अभिकर्ता के रूप में प्रयोग में आने वाले प्रोटीन का पता लगाइए व सूचीबद्ध कीजिए। प्रोटीन की अन्य उपयोगिताओं को बताइए, जैसे सौंदर्य प्रसाधन आदि। ठीक है, तो इसका उत्तर हो जाएगा यहाँ पे साइटोक्रोम यानी कि सी, हीमोग्लोबिन तथा इम्यूनोग्लोबिन जी चिकित्सार्थ अभिकर्ता के रूप में प्रयोग में आने वाले प्रोटीन हैं। प्रोटीन के निम्नलिखित कार्यों की वजह से इनकी उपयोगिता अधिक है। तो देखिए क्या क्या हो जाएगा।
फर्स्ट है हमारा, लगभग सभी एंजाइम्स प्रोटीन के बने होते हैं। सेकेंड है, थ्रोम्बिन तथा फाइब्रोजिन रुधिर प्रोटीन्स हैं जो चोट लगने पर रुधिर का थक्का बनने में सहायक होती है और ये बात बहुत ही महत्वपूर्ण है। थ्री है, एक्टिन तथा मायोसिन संकुचन प्रोटीन्स है जो सभी कंकालीय पेशियों के संकुचन में भाग लेती है। ठीक है, फोर है यहाँ पे रेशम में फाइब्रोइन प्रोटीन होती है। फाइव है कुछ हार्मोन्स जैसे अग्र पिट्यूटरी ग्रंथि का वृद्धि हार्मोन तथा अग्न्याशय ग्रंथि से स्रावित इंसुलिन हार्मोन शुद्ध प्रोटीन के बने होते हैं। ठीक है, सिक्स है यहाँ पे एंटीबॉडी या इम्यूनोग्लोब्यूलिन जो कि शरीर की सुरक्षा करती है, प्रोटीन से ही बनी होती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन है यहाँ पे ट्राइग्लिसराइड के संगठन का वर्णन कीजिए। उत्तर हो जाएगा ट्राइग्लिसराइड ग्लिसरॉल का एक अणु वसीय अम्लों के तीन अणुओं से क्रिया करके वसा एक अणु बनाता है। ग्लिसरॉल तथा वसा अम्ल अणुओं के बीच सहसंयोजन बंधों को एस्टर सहसंयोजन बंधों को एस्टर बंध कहते हैं। ग्लिसरॉल एक ट्राइहाइड्रिक अल्कोहल है जिसकी कार्बन श्रृंखला के तीनों कार्बन परमाणुओं से एक एक हाइड्रोक्सिल समूह यानी कि माइनस ओ एच ग्रुप जुड़ा होता है। ठीक है, आगे की बात करते हैं हम लोग। तो इसी कारण वसा अणु को ट्राइग्लिसराइड कहते हैं। यह क्रिया निर्जलीकरण, संघनन, संश्लेषण द्वारा होती है। ट्राइग्लिसराइड अणु के तीनों वसा अम्ल समान या असमान हो सकते हैं। आप लोग पिक्चर बना लीजिएगा यहाँ से देख के, ओके। आप लोग NCERT बुक में भी दिया गया होगा, आप लोग वहाँ से भी बना सकते हैं। आइए अब क्वेश्चन नंबर एट की ओर चलते हैं। क्या आप प्रोटीन की अवधारणा के आधार पर वर्णन कर सकते हैं कि दूध का दही अथवा योगर्ट में परिवर्तन किस प्रकार है? ठीक है, तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे। दूध की विलेय प्रोटीन यानी कि केसिनोजन की अविलय केसीन में बदलने का कार्य रीनिन एंजाइम तथा स्ट्रेप्टोकोकस जीवाणु करते हैं। ये किण्वन द्वारा दूध को दही या योगर्ट में बदल देते हैं क्योंकि केसिनोजन प्रोटीन अवक्षेपित हो जाती है। ठीक है, अब आइए हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या नौ की ओर। क्या आप व्यापारिक दृष्टि से उपलब्ध परमाणु मॉडल बल व स्टिक नमूना का प्रयोग करते हुए जैव अणुओं, ठीक है, कि उन प्रारूपों को बना सकते हैं? तो उत्तर हो जाएगा बॉल व स्टिक नमूना के द्वारा जैव अणुओं के प्रारूपों को प्रदर्शित किया जा सकता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अब यहाँ पे टेन है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन है यहाँ पे, अमीनो अम्लों को दुर्बल क्षार से अनुमापन यानी कि टिट्रेट कर अमीनो अम्ल में वियोजी क्रियात्मक समूहों का पता लगाने का प्रयास कीजिए। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे एमिनो अम्लों का दुर्बल क्षार से अनुमापन करने से कार्बोक्सिल समूह माइनस सी ओ ओ एच तथा एमिनो समूह माइनस एन एच टू पृथक हो जाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, एलेनिन अमीनो अम्ल की संरचना बताइए। तो उत्तर हो जाएगा एलेनिन अमीनो अम्ल एक उदासीन अम्ल है जिसका निर्माण एक अमीनो समूह तथा कार्बोक्सिल समूह से होता है। तो आप लोग इस तरह से संरचना बना सकते हैं। ठीक है, ये आपके NCERT book में भी है, वहाँ से भी आप लोग बना सकते हैं। प्रश्न संख्या बारह है यहाँ पे, गोंद किससे बने होते हैं, क्या फेविकोल इससे भिन्न है? और ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इसको आपको ध्यान से देखना है। तो उत्तर हो जाएगा गोंद यानी कि गम, यह एक द्वितीयक उपापचयज है, यह एक कार्बो कार्बोहाइड्रेट बहुलक है। गोंद पौधों की काष्ठ वाहिकाओं से प्राप्त होने वाला उत्पाद है। यह कार्बनिक घोलक में अघुलनशील होता है। आगे की बात करें तो गोंद जल के साथ चिपचिपा घोल यानी कि स्टिकी सॉल्यूशन बनाता है। फेविकोल एक कृत्रिम औद्योगिक उप एक कृत्रिम औद्योगिक उत्पाद है। ठीक है, प्रश्न संख्या तेरह है, प्रोटीन वसा व तेल अमीनो अम्लों का विश्लेषणात्मक परीक्षण बताइए एवं किसी भी फल के रस, लार, पसीना तथा मूत्र में इनका परीक्षण करें। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे प्रोटीन एवं अमीनो अम्ल का परीक्षण। तो आप लोग देख सकते हैं प्रोटीन के बृहत अणु अमीनो अम्लों की लंबी श्रृंखलाएं होते हैं। अमीनो अम्ल पेप्टाइड बंधों द्वारा जुड़े रहते हैं। इनका आणविक भार बहुत अधिक होता है। अंडे की सफ़ेदी, सोयाबीन, दालों जिसकी मटर, राजमा आदि में प्रोटीन अमीनो अम्ल प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। ठीक है, अंडे की सफ़ेदी या दालों जिसकी सेम, चना, मटर, राजमा आदि को जल के साथ पीसकर पतली लुगदी बना लेते हैं। इसे जल के साथ उबाल कर छान लेते हैं। निस्यंद द्रव्य में निस्यंद द्रव्य में प्रोटीन अमीनो अम्ल होती है। प्रयोग एक है, एक परखनली में तीन मिलीलीटर यानी कि प्रोटीन निस्यंद लेकर इसमें एक मिलीलीटर सांद्र नाइट्रिक अम्ल यानी कि एच एन ओ थ्री मिलाइए, सफ़ेद अवक्षेप बनता है। परखनली को गर्म करने पर अवक्षेप घुल जाता है तथा विलयन का रंग पीला हो जाता है। अब इसे ठंडा करके इसमें दस प्रतिशत सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि एन ए ओ एच विलयन मिलाते हैं। परखनली में विलयन का रंग पीले से नारंगी हो जाता है। प्रयोग दो है यहाँ पे, आप लोग देख सकते हैं। क्वेश्चन वैसा था तो एक परखनली में प्रोटीन निस्यंद की एक मिली यानी कि एक मिलीलीटर मात्रा लेकर इसमें लगभग एक मिलीलीटर मिलन यानी कि अभिकर्मक मिलाने पर हल्के पीले रंग का अवक्षेप का रंग लाल हो जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं वसा व तेल का परीक्षण की। तो ये जल में अविलेय और ईथर, पेट्रोल, क्लोरोफॉर्म आदि में घुलनशील विलेय होती है। साधारण ताप पर जब वसाएँ ठोस होती है तो वसा चर्बी यानी कि फैट, और जब ये तरल होती है तो तेल यानी कि ऑयल कहलाती है। पादप वसाएँ असंतृप्त नारियल का तेल तथा आगे की बात करें तो ताड़ का तेल संतृप्त तथा जंतु वसाएँ संतृप्त होती है। अब इसके आगे प्रयोग एक की बात करें तो मूंगफली के कच्चे दाने लेकर उनको सफ़ेद कागज़ पर रखकर पीस लीजिए। अब इस कागज़ के टुकड़े को प्रकाश के किसी स्रोत की ओर रखकर देखिए, यह अल्प पारदर्शी नज़र आता है। इस पर एक बूंद पानी डालकर देखिए, कागज़ पर पानी का प्रभाव नहीं होता। यह प्रयोग जंतु, वसा, देसी घी के साथ भी किया जा सकता है। ठीक है, प्रयोग दो है यहाँ पे। एक परखनली में जीरो दशमलव पाँच मिलीलीटर परीक्षण तेल या वसा तथा जीरो दशमलव पाँच मिलीलीटर जल दोनों बराबर मात्रा में लेते हैं। ठीक है, तो आगे है यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। अब इसमें दो दशमलव तीन बूंदे सुडौन यानी कि तीन विलयन की डालकर हिलाते हैं तथा पाँच मिनट तक ऐसे ही रख देते हैं। परखनली में जल तथा तेल की पृथक परतों में तेल की परत लाल नजर आती है। नोट करिए यहाँ पे, फल के रस, लार, पसीना तथा मूत्र में इनका परीक्षण उपयुक्त विधियों द्वारा किया जा सकता है। ठीक है, प्रश्न संख्या चौदह है, पता लगाइए कि जैव मंडल में सभी पादपों द्वारा कितने सेलुलोज का निर्माण होता है। इसकी तुलना मनुष्यों द्वारा उत्पादित कागज से करें। मानव द्वारा प्रतिवर्ष पादप पदार्थों की कितनी खपत की जाती है, इनमें सॉरी इसमें वनस्पतियों की कितनी हानि होती है। तो इसका उत्तर हो जाएगा यहाँ पे सेल्यूलोज पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बोहाइड्रेट है। यह जटिल बहुलक होता है। पादपों में सेल्यूलोज की मात्रा सर्वाधिक होती है और ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। आगे की बात करें तो यह पादप कोशिकाओं की कोशिका भित्ति को यांत्रिक दृढ़ता प्रदान करता है। पौधों के काष्ठीय भागों व कपास तथा रेशेदार पौधों में इसकी मात्रा बहुत अधिक होती है। काष्ठ में लगभग 50 प्रतिशत तथा कपास के रेशों में इसकी मात्रा लगभग 90 प्रतिशत होती है। मनुष्य द्वारा सेल्यूलोज का उपयोग ईंधन तथा इमारती लकड़ी के रूप में, तंतुओं के रूप में, वस्त्र निर्माण, कृत्रिम रेशे निर्माण, आगे की बात करें कागज निर्माण में प्रमुखता से किया जाता है। नाइट्रोसेल्यूलोज का उपयोग विस्फोटक पदार्थ के रूप में किया जाता है। इसका उपयोग पारदर्शी प्लास्टिक सेल्यूलोज बनाने के लिए किया जाता है, जिससे खिलौने, कंघी आदि बनाए जाते हैं। मनुष्य सेल्यूलोज का सबसे बड़ा उपभोक्ता है। मनुष्य अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वनस्पतियों को हानि पहुंचा रहा है। इसके फलस्वरूप प्राकृतिक वन क्षेत्रों में निरंतर कमी होते जा रही है। परितंत्र के प्रभावित होने के कारण अनेक पादप प्रजातियां विलुप्त होती जा रही है, ठीक है। आगे की बात करें, प्रश्न संख्या पंद्रह है यहाँ पे, एंजाइम के महत्वपूर्ण गुणों का वर्णन कीजिए। उत्तर हो जाएगा यहाँ पे, एंजाइम के महत्वपूर्ण गुणों का वर्णन निम्न है। पहला है यहाँ पे, एंजाइम कोलॉइडी प्रोटीन्स होती है, ठीक है। एंजाइम जो होता है कोलोइडी प्रोटीन्स होते हैं। ये जल, नमक के घोल तथा ग्लिसरीन में विलय होते हैं। ओके, अब आइए हम लोग चलते हैं सेकेंड की ओर। एंजाइम्स का कार्य क्षेत्र अति विशिष्ट होता है। सामान्यतया एक एंजाइम एक प्रतिक्रिया को ही उत्प्रेरित करता है, ठीक है। थर्ड है यहाँ पे, एंजाइम्स 25 से 30 डिग्री सेल्सियस पर सर्वाधिक क्रियाशील होते हैं। 60 डिग्री सेल्सियस से अधिक ताप पर ये नष्ट हो जाते हैं। जीरो डिग्री सेल्सियस ताप पर ये निष्क्रिय हो जाते हैं, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है। फोर है यहाँ पे, इनकी कार्य क्षमता अत्यधिक होती है। ये प्रति मिनट लाखों अणुओं को उत्प्रेरित कर सकते हैं। फाइव है, एंजाइम्स की सूक्ष्म मात्रा ही क्रिया को प्रेरित कर देती है। सिक्स है, एंजाइम्स की क्रियाशीलता पीएच मान से प्रभावित होती है। पीएच मान की अधिकता या कमी इनकी कार्य क्षमता को प्रभावित या नष्ट कर देती है। सेवन है, एंजाइम नष्ट नहीं होते, एंजाइम क्रिया के पश्चात जैसे के तैसे बच जाते हैं आदि। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है।
अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल TAIYARI EXAM KI 11th group करके आप लोग सर्च कीजिए और वहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए, आपको पीडीएफ मिल जाएगा इसका। और भी Class 11th के साइंस स्ट्रीम्स हैं, इंग्लिश हिंदी है, तो सभी आपको पीडीएफ मिल जाएगा उसका और सभी का वीडियो बन रहा है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.